आईए सुनते हैं रेलवे अपनी प्रेस कॉंफरेंस में क्या कह रहा है इसके बाद जब यह कंप्लीट हो गया, उसके बाद रेस्टोरेशन के लिए हम लोग क्या काम कर रहे हैं और यह रेस्टोरेशन कब तक हो जाएगा और कि यह जो इंजर्ड लोग हैं, उनका क्या ख्याल किया जा रहा है और किस तरह से हम उनकी सबसे अच्छी देखबाल करने की कोशिश कर रहे हैं उसके बाद अगर आप लोगों को कुछ और एडिशनल जानकारी चाहिए तो मेरी जहां तक समझ है या डीटेल्स है मेरी पास मैं आपसे शेयर कर लूँगी तो सबसे पहले ये हमने आपको एक मैप दिया है जो की सिंप्लिफाइ करके दिया है एक स्टेशन के बारे में ये स्टेशन है बहनगा बजार ये बाला सोर डिस्ट्रिक्ट में है डिस्ट्रिक्ट हेटपॉर्टर से करीब 25 किलोमीटर दूर है ये दो तारिक की दुरगटना है जब तकरीबन शाम के 6 बज़ के 55 मिनट पे कुरोमंडल एक्स्प्रेस जो इस स्टेशन पे आ रही थी वो दुरगटना ग्रस्त हुई और उसकी दुरगटना की वजह से जो और गाड़ियां उस स्टेशन से या तो निकल रही थी भी या उस पे खड़ी हुई थी उनको भी इसकी चपेट में आ गई हूँ तो अगर आप यह स्टेशन का ले आउट देखेंगे यह आपके पास है यह station का layout अगर आप देखते हैं इसमें चार line है यह 4 line का station है इसमें दो line है एकदम सीधी जिनको हम लोग main line कहते हैं तो जो through गाड़िया है जिनको उस station पर रुकना नहीं है वो इस main line से सीधी निकल जाती है उसके अलावा जो दो side में एक उपर एक नीचे दिख रही हैं आपको वो lines हम उनको loop line कहते हैं जहां पर अगर हमको किसी गाड़ी को रोखना है तो हम वहाँ पर उस गाड़ी को उस loop line में लेते हैं तो यहां पर उस समय दो mail express गाड़ीयों को पास होना था अलग-अलग दरेक्शन में एक गाड़ी आ रही थी इस प्रसे बता देती है कोई नहीं मैं फिर से बता देती है उसमें कोई चिंता कि रही है चार लाइन का स्टेशन है इसकी जो बीच की दो लाइन है वो मेल लाइन है जो कि अगर गाड़ी रुक नहीं रही है तो ज्यादा तर उससे जाती है और जो दो और लाइन है आजू बाजू अलग अलग वो लूप लाइन कहलाती है जिसमें कि हमको अगर गाड़ी को रुकना है तो हम वहाँ पे उसको ले जाते हैं और उसको वहाँ रुकते हैं इस दिन इस समय यहां पर दो गाड़िया खड़ी थी जिनको रोका गया कि यह मेल एक्स्प्रेस गाड़िया जो है जिनको यहां रुकना नहीं है उनको जाने के लिए एकदम ख्लियर पाथ मिले तो उस हिसाब से यहां पर जो ऊपर वाला आपको दिख रहा है लूप लाइ वो यहां पर खड़ी थी और नीचे जो लाइन दिख रही है वो अप लूप लाइन है वो अप लूप लाइन में एक और गुट्स ट्रेन रोक दी गई थी जिससे की मेल एक्स्प्रेस के लिए क्लियर पाथ मिल जाए वो गुट्स गाड़ी थी एक आईरन ओर से लदी च्योँकि आइज़ी बैंग लोड में पोरी फी और बैंगिलोर से आहान है चलीमर से चली थी कलकत्ता है करम चलीमर से चली का प Course वोरोमंडल यह चन्न øही दो रही थी इसके लिए भी मेन लाइन शर्ट थी दूसरे ड ży्सिकों लोग अपमें लाइन कहता है उस लाइन का डारेक्श्स सट आ root set था, हर तरह से signal set थे, और signal green थे, green signal का मतलब है, driver को signal का indication अगर green मिल रहा है इसका मतलब है, उसका आगे का path एकदम clear है, और वो सीधा अपनी पूरी speed, जो भी उसको permitted maximum speed है उस पे वो अपनी गाड़ी को चला के ले जा सकता है, तो वो लगबग यहाँ पे इस section पे इस गाड़ी के लिए 130 km की permitted speed है, वो 128 km पर आर पे था, जो कि हम लोगों ने लोकों के record से भी confirm किया है, वो 128 km पर आर की speed पे था कुरमंडल वाला, और दूसरी direction से यश्वंत पुर्जवारी थी, वो भी 126 पे थी, वो भी यह speed थी गाड़ियों की, जो कि permitted speed के अंदर थी, limit पे थी, तो over speeding की कोई बात नहीं थी, signal एकड़न जो उसको दिख रहा था, green था, और उसको सीधा जाना था, किसी कारण बर, जो कारण अभी investigation में है, और मंत्री जी जैसा आप लोग देखी रहा है, कि मंत्री जी पिछले 36 घंटे से उसी साइट पे है, और वो वहां से हिल नहीं रहा है, वहां पे वो restoration, investigation, relief, और जितने भी लोग hospital में भी हैं, उनसे भी जाके मिल रहा है, तो he is doing everything from there, and he is leading from the front. So, उन्होंने अभी जानकारी दी है, कि preliminary finding से ऐसा लगता है, कि signaling में कोई परिशानी पाई गई, लेकिन वो भी preliminary जानकारी है, हमारे जो Commissioner of Railway Safety है, उनकी जाच चल रही है, इसलिए उनकी जाच complete हुए बिना, हम लोग कुछ भी नहीं share कर सकते हैं, अभी detail में, क्योंकि जो भी हम कहेंगे, अगर वो गलत हो गया, तो फिर वो ठीक नहीं होगा, इसलिए हम भी अभी इंतिजार कर रहे हैं, कि वो अपनी findings हमें complete, detailed findings हमें बताएं, जिससे कि हम लोग पता कर सकें, कि क्या कारण था, जिसकी वज़े से ये दुरघटना हुई, दुरघटना सिर्फ कूरमंडल एक्स्प्रेस की हुई है, ये भी एक चीज है, जो कि सब को समझने की आवश्यक्ता है, कि यहाँ पे तीन इंजिन भिड़ गये, और बहुत सी multiple trains जो हैं, वो आपस में टकरा गई, कैसे सब एक ही रास्ते में थी, ये इस तरह की गलत information या गलत समझ फ्लोट अराउंड कर रही है, तो उसको clarify करने के लिए मैं दुबारा ये बताना चाहती हूँ, कि सिर्फ एक train शतिग्रस्थ हुई, एक train का accident हुआ, जो कि कोरमंडल थी, उस train किसी कारण, जिस भी कारण के बजह से, जिसको हमें पता चलेगी अब इक डीटेल में कि क्या कारण था, वो जो accident ग्रस्थ हुई, और अब लूप लाइन में जो आईरन ओर की train खड़ी हुई थी, जो मैंने आपको बताई, माल गाड़ी, उससे टकराई, उसके उपर उसका engine चला गया, उसके कुछ coaches चले गए, और ये इतना तेज इंपक्ट था, वो basically इसलिए था, क्योंकि train अपनी full speed पे थी, 128 kmph पे मामूली चीज नहीं है, और दूसरी issue ये था, कि वो एक आईरन ओर की train थी, जो कि बहुत ही भारी train होती है, तो वो सारा impact जो है, अगर आप लोग किसी भी technical collision expert से भी पूछेंगे, collision का impact उसने completely reject कर दिया, क्योंकि वो आईरन ओर भरी हुई train थी, और पूरा का पूरा impact जो है, उस सारा का सारा train के उपर आगया, coaching train थी है, अब इस train के बारे में बहुत कुछ बताना चाहूँगे, यह train है, LHB train, हमारी जो LHB coaches है, उसकी train है, यह LHB is a very, very safe train, अगर आप और accidents इस तरह की train के देखेंगे, आपको मिलेगा कि even at full speed, यह train capsize नहीं होते हैं, इसके coaches जो है, they don't turn turtle, और इसलिए उसमें जो लोग होते हैं, उनको कोई ज़्यादा injuries नहीं होती है, unfortunately, इस case में यह ऐसा हाथसा हुआ, कि इस speed पे, अगर पूरा का पूरा impact train के उपर आएगा, तो कोई भी, दुनिया में ऐसी कोई technology नहीं है, कि वो इस तरह के jumbling आपको prevent कर सके, मालगारी भीकुर नहीं derail हुआ, क्योंकि iron ore था, तो iron ore इतना stable और उसकी center of gravity इतनी stable होती है, कि वो नहीं हिली तक नहीं हुआ, थोड़ा वा तेदर उदर हुआ, पर वो हिली नहीं, और पूरा impact जो है, वो इस train के उपर आगया, जो कि passengers के साथ थी, और उसकी वजह से यह injuries और unfortunate deaths बहुत हुई, तो यह है background इसका, इसके साथ चुकि इसके डिबे बिखर गए, impact के वज़े से, collision के वज़े से, सारा इधर होदर बिखरे, तो उसमें से कुछ डिबे जो है, वो अगर आप देखेंगे, तो यह जो down line, main line है, इसकी तरफ आगया, और यह down main line पे यश्वनपूर एक्सप्रेस निकल रही थी, वो भी 126 की स्पीट पे जा रही थी, वो करीब करीब क्रॉस कर गई थी, वो तो misfortune है कि लिटरली एक fraction of second के लिए, उसके पीछे के दो डिबे थे, जो की इसके derail डिबो के रास्ते में आ गए, और इन derail डिबो के impact से, उसके आखरी दो डिबे, वो भी derail होके, यश्वनपूर एक्सप्रेस के, वो भी derail होके दूसरी तरह फिग गए, तो यह सारा इतनी speed में और इतनी momentum में था, कि उसकी वज़े से वो दो डिबे भी शतिक्रस्त हुए, और उसके भी कुछ लोगों को बहुत injuries हुई, कुछ deaths भी हुई, यह हुई यश्वनपूर एक्सप्रेस, जो की उसमें involved हो गए, उसके अलावा जो एक और मालगाडी दूसरी तरफ जो खड़ी हुई थी, जो जिसको डाउन लूप में दिखा रहे हैं, यह आपको stationary goods train, यह इस पे भी थोड़ा सा लिब्बों का impact हुआ पर कोई खास उसके शतिन हुए, यह पूरे accident का background है, इसके बाद जो सबसे पहला काम हुआ, जो railway में एक बहुत laid down procedure है, इस तरह के disasters के लिए, कि वो station master ने तुरंट control को message करी, और उसके बाद हमारी जो medical relief train होती है, वो दू जगे से तुरंट चल पड़ी, 20 मिनट के अंदर वो गाड़िया चल पड़ी, एक आई खुरदा की तरफ से, मतलब भुबनेशवर की तरफ से, और एक आई खड़कपूर की तरफ से, भुबनेशवर वाली पहले पहुंची, और उसके ज़स्ट दस मिनट बाद खड़कपूर वाली पहुंची, साथ में NDRF को इन्फॉर्म कर दिया गया, NDRF की एक टुकडी बालसोर में स्थित थी, क्योंकि वहाँ पे साइकलोन और ये सब फ्लाड्स बगरे के लिए, उनकी एक टुकडी महाँ पर मौजूद रहती है, उस टुकडी को तुरंत इन्फॉर्म कर दिया गया, ये भी मैं बताना चाहूंगी कि हम लोगों की NDRF के साथ, इस तरह की घटनाओं से बचने के लिए exercise चलती रहती है, coordination चलता रहता है, और हम लोग बहुत सारी mock drills करते हैं, उसका ये फाइदा हुआ कि NDRF की टीम जो बालसोर में मौजूद थी, वो भी वहाँ से चल पड़ी तुरंत तयार होंके और वो भी पहुँची, जो आर्मी की भी वहाँ पर एक टुकडी मौजूद थी, वो भी mobilize हो गई, उसको information पहुँच गई, वो भी आ गई, जो state administration था, जो state disaster relief थी, जो district manager, DM, and his team, and the SP, and the local administration, everybody responded, locals जो वहाँ पर थे, वो तो खहाँ देया, the first responders, वो सारे locals आ गए, and immediately जितने लोगों को वहाँ से निकाला जा सकता था, उनको वहाँ से मजबी के अस्पताल ले जाया जा सकता था, उसके लिए जो भी कारवाई करनी थी, उस लोगों ने शुरू कर दी.